देखिए आज की वीडियो में आपको जो बताने वाला हूँ है Magic Maths आप लोगोंने Magic Maths कह बार सुने होंगे Magic Maths के बहुत सारे सो भी चलते बहुत सारे वीडियो भी आपको मिले होंगे लेकिन इस टैफ के Magic Maths जो है आपको बहुत इजी लगेंगे आपको तो तेंद में भी काम आएंगे ठीक है तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि magic math होता क्या है magic मतलब होता जादू maths के मतलब maths यानि गनीत होते हैं इसे आप चुट्कियों बजाते हुए आप जोर सकते हैं इसे घड़ा सकते हैं गुणा कर सकते हैं भाग भी कर सकते इस तरह के बहुत सार ऐसे ट्रीक आपको मिलते हैं लेकिन आज किस वीडियो में हम जाने के magic math में आप जोर सकते हैं चुट्कियों में कैसे जोर सकते हैं अगर आपको कह दिया जाए कि एक प्लस तीन प्लस पांच प्लस साथ प्लस नो कितना होगा तो देखें पांच को पांच से गु टूटल है 10 शेया आप गिन अए कि 2,3,4,5,6,7,8,9,10 याणी 10 तो दस का स्क्वार करेंगे इसका मतलब हो जाएगा 10 गुने 10 यानी 100 इसका इंसर हो जाएगा 100 आप जोर करके देख सकते हैं तो मतलब चुट्क्यों बजाता ही आपका इंसर आते जाएगा आप चाहते कि नहीं हम यहाँ पर जोरे कितना गांग एक तीन पांच साथ नौ यह तो पांच हुआ च्व यानि आठमा संख्या लेते हैं तो इसका फर्मूला जो होता है फर्मूला होता है एन स्क्वार्ड आपको यहां पर लिख लेनी चाहिए एन स्क्वार्ड विसम संख्या अगर हमको योग निकलना होगा तो यहन स्क्वार्ड जितना नंबर है इसमें 10 नंबर है तो 10 का में स्क्वार करेंगे तो 10 का स्क्वार का मतलब क्या हो गया तो यह लेकिन आपको आप त्रीक बताथा अगर करता घ्रगी हो गया लेकिन 18-ēिक स्क्राइब निकालना हो तो आप गुणा करना लगेंगे लेकिन कुना नहीं करना इसको गुणा करने का गुणा घर iç Все ग्रीक देंगे 884 चाट हासील हो जाएगाएगा चो अब इसको इसको इसे गुणा करेंगे 588-8, 6 तो आप स्टूडेंट है तो आपको एक से ले करके 20 तक है स्कॉर आपको मन में मतलब दिमाग में आपको हमेसा ही रखने याद क्योंकि एक से ले करके 20 तक है स्कॉर कई बार आपको जरूरी पर सकता है यह थे कुछ त्रीक मैं आपको और भी बताऊंगा सम्संख्या वाले हैं और यह तरह से आपको कुछ बच्ची की दिमाग में होते होंगे जो संख्या का बताते हैं यहां पर यहां हुआ करेंगे यह जो है संख्या क्या होता हैं संख्या का फर्मूला होता है लेकिन आपको जहाना है कि को भटेंगा, तो बार्बातक में के खुindi संख्या होगा, एगो, दू गो, तीन 6 गो, चार गो, 5 गो six गो, तो द्थलए कहा हो जाएका सक्या क्या हो जाएका, जितना संख्या हो गया, प्जोर करुख भी डेख सकते हैं तो इस तरह से आप सम संख्या करेंगे साथ आता तो आठ से गुना करेंगे मतलब अगली वाले संख्या से मुझको गुना करेंगे किलियर अब देखें यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप जो है यहाँ पर होने वाला है वो यहाँ पर होने वाला यह ही तो यह क्या है तो यह है कुछ मतलब नंबर इसका हम घो इस तो हम इसमें क्या करेंगे जोरेंगे तो देखेंगे सबसे पहले इसमें बीसम संग्या कितना है तो एक देखें बीसम संग्या को हमको लिखना होगा तो यह वो यह हो गया तीन दू गो पांच साथ नौ एगारा येतना है अब गिल लीजे एक दू तीन चार पांच छे चे का मतलब कितना हो गया च्छे का मतलब हो गया च्छे का इस पर 36 अब समसें क्या जोड़िए एक दू तीन चार पांच छे हुआ तो च्छे के अगला बाला समसें कितना हो जागा च्छे सते 42 आप जोर दीजिए 42 को 36 को जोड़िए च्छो दू आठ चार थिन साथ अठ्टर होगे कि नहीं हो गया बस इसका भी एंसर आजाएगा तो इस तुरह से आप करना चाहे तो बहुत दीजी तरीके से कर सकते हैं आपको लगता है कि यह प्रोब्लम हो रहा है तो में को और आपको समझा दे घबराइए नहीं देखे यह आपको देखना है बस ध्यान से देखिए ठीक है इसमें क्या कह रहा है इसमें कह रहा है कि जितना सम संग्या कितना विसम संग्या है जितना सम होगा सम बलागो विसम बलागो विसम बलागो तो दीके विसम संग्या एक दू दू हो जाएगा तीन तीन चार पांच छे हुआ तो शे का मतलब क्या हो गांगे तो 36 होगा अब देखें सम्संक्या एक दू तीन चार पांच छे हुआ तो च्छे का अगला वाला संग्या क्या हो जाएगा साथ यह निए छए सदे मैलीज शातीस को ब्यालीज को आप जोरेंगे तो कितना हो जाएगा तो छोदु आट चार त साथ ही अठातर हो गया इस तरह से आप बना सकते हैं बहुत हीजी तरीए से तो यह थे कुछ ट्रीक्स जो अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और हाँ इस चैनल पर नए है तो मैजिक मैट्स की और भी वीडियो अगर आप अलग-अलग परकार की नॉलिजबल वीडियो प्राप्त कर सकते हैं मिलते एक लिए वीडियो में जैहिंद